हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल maths se dosti में। दोस्तों, आज का हमारा सेशन percentage पे होने जा रहा है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों, इस सेशन में हम लोग percentage का टॉप फाइव क्वेश्चन करेंगे जो कि आप कभी नहीं किए होंगे। तो दोस्तों आइए हम लोग और स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। और हाँ दोस्तों, ये सेशन किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए यूजफुल है। Bank, railway, SSC, constable, MTS, CGL, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। तो पहला क्वेश्चन हमारा इस प्रकार है, किसी विद्यालय में 20% छात्र 8 वर्ष से कम उम्र के हैं तथा 8 वर्ष के छात्रों की संख्या के 2/3 भाग 8 वर्ष से अधिक की उम्र के हैं और उनकी संख्या कितना है, 48 है। विद्यालय में छात्रों की कुल संख्या कितनी है निकालना है। यानी बोल रहा है दोस्तों कि कोई विद्यालय है, 20% छात्र 8 वर्ष से कम के हैं, यानी 20% छात्र हैं जो 8 वर्ष के क्या हैं, कम के हैं, यानी कम ऐसे डिनोट कर रहे हैं। तो 80% वैसे छात्र होंगे जो क्या 8% होंगे, 8 वर्ष के होंगे और 8 वर्ष से क्या होंगे दोस्तों, ऊपर होंगे। कहने का अर्थ ये है, ठीक है, आप समझ गए होंगे कि 20% छात्र 8 वर्ष के नीचे हैं, 80% छात्र वैसे होंगे जो 8 वर्ष या 8 वर्ष के ऊपर होंगे। ये दिया हुआ दोस्तों कि 8 वर्ष के छात्रों की संख्या के 2/3 भाग 8 वर्ष से अधिक की उम्र के हैं और इनकी संख्या 48 है, यानी 8 वर्ष के संख्या का 2/3 भाग क्या है, 8 वर्ष से ऊपर के संख्या के बराबर है। यानी मान लेते हैं कि 8 वर्ष का जो छात्र है वो एक्स है, यानी 2/3 एक्स ये किसके बराबर है, तो 8 वर्ष के ऊपर बराबर है और उसका संख्या कितना दिया गया, 48 दिया गया है, यानी 2/3 एक्स बराबर 48 दिया गया है। तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा दोस्तों, 2 से कैंसिल आउट हुआ, ये कितना हो गया, दो दूनी चार, दो चौको आठ, यानी एक्स का वैल्यू कितना आ गया, चौबीस इंटू तीन यानी बहत्तर। तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया, 72 आ गया, 72 आ गया। तो हम लोग जान चुके हैं दोस्तों कि 8 वर्ष के जो 8 वर्ष है, 8 वर्ष के जो नीचे का संख्या है वो कितना है, 72 वर्ष है। और हमें पता है कि 8 वर्ष के ऊपर का संख्या कितना दिया है, 48 दिया गया है। तो 80% नहीं निकल गया, ओवरऑल का कितना 80% था, तो 80% निकल नहीं निकल गया टोटल का, टोटल का 80% दोस्तों निकल गया, टोटल का 80% कितना निकल गया, तो दोनों को जोड़ देंगे 72 और 48 को, तो कितना है हमारा 8 दो दस, यानी कितना आ गया दोस्तों 120 आ गया। ठीक है, टोटल का 80% कितना निकल के आया, अस्सी, एक सौ बीस निकल के आ गया। तो हम लोग टोटल निकाल लेंगे, तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट हुआ, अब चार दूनी आठ, चार तीन बारह और दो से नीचे पचास बार में, यानी टोटल हमारा कितना निकल के आ गया, पचास गुने तीन, यानी टोटल कितना आ गया दोस्तों, पचास गुना में तीन, यानी 150 हमारा टोटल निकल के आ गया।
यानी कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन नंबर डी। एक बार और समझ लीजिए क्वेश्चन को। सबसे पहले दिया हुआ है कोई विद्यालय है जिसमें बीस परसेंट छात्र हैं जो आठ वर्ष से क्या है कम, बीस वर्ष छात्र ऐसे हैं जो आठ वर्ष के क्या हैं कम हैं, ठीक है। तो हम लिख दिए आठ वर्ष से कम है बीस परसेंट, तो अस्सी परसेंट वैसे छात्र हैं जो आठ वर्ष या आठ वर्ष से अधिक होंगे। तो आठ वर्ष का संख्या हम लोग एक्स माने, तो दिया हुआ क्वेश्चन में कि आठ वर्ष के दो बटा तीन भाग वो बराबर हैं किसके, तो आठ वर्ष के अधिक के, यानी आठ वर्ष के अधिक के उनकी संख्या कितना है अड़तालीस है। तो आठ वर्ष को मान लीजिए एक्स है, यानी दो बटा तीन एक्स बराबर अड़तालीस, तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया बहत्तर आ गया, ठीक है। यानी आठ वर्ष वाला कितना हो गया बहत्तर हो गया, और आठ वर्ष के ऊपर कितना गया अड़तालीस हो गया, यानी टोटल अस्सी परसेंट, यानी अस्सी परसेंट निकल के आ गया टोटल कितना, तो अस्सी परसेंट बराबर कितना आ गया दोस्तों एक सौ बीस आ गया, यानी टोटल का अस्सी परसेंट एक सौ बीस है, यानी टोटल कितना का आ जाएगा हमारा, तो टोटल हमारा अस्सी परसेंट निकाल दिए, टोटल का अस्सी परसेंट बराबर एक सौ बीस, तो टोटल कितना आ गया हमारा एक सौ पचास आ गया, यानी टोटल छात्र दोस्तों कितना था एक सौ पचास था। उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आपको समझ में आएगा किस तरह से इस क्वेश्चन को करना है। तो आइए हम लोग अब क्वेश्चन नंबर टू की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू हम लोग करने जा रहे हैं, तो हमारा क्वेश्चन नंबर टू इस प्रकार है। किसी शहर की जनसंख्या आठ हज़ार थी, एक वर्ष में पुरुषों की जनसंख्या दस परसेंट तथा स्त्रियों की जनसंख्या आठ परसेंट आठ परसेंट की वृद्धि हुई, लेकिन कुल जनसंख्या में नौ परसेंट की वृद्धि हुई। शहर में पुरुषों की संख्या क्या थी, ये निकालना है दोस्तों। तो ये क्वेश्चन को हम एलिगेशन मेथड से सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन तो हमारा percentage का है, लेकिन हम लोग सॉल्व करेंगे एलिगेशन मेथड से, ठीक है। तो पुरुषों की संख्या, तो हम लोग मेल कितना है दोस्तों, मेल है जो दस परसेंट का वृद्धि हो रहा है, ठीक है। कितना हो रहा है, एक वर्ष में पुरुषों की संख्या में दस परसेंट की वृद्धि हो रही है और स्त्रियों की स्त्रियों की जनसंख्या में भी आठ परसेंट की वृद्धि हो रही है। तो मेल दस परसेंट बढ़ रहा है, फीमेल यानी स्त्री कितना परसेंट बढ़ रही है, फीमेल हमारा आठ परसेंट बढ़ रही है, और ओवरऑल जो रहता है वो बीच में लिखते हैं, यानी जनसंख्या हमारा नाइन परसेंट बढ़ रहा है, ठीक है। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके हम लोग माइनस कर लेते हैं, तो दस में से नौ गया तो कितना आ गया दोस्तों, दस में से नौ जाएगा तो वन आएगा, यानी वन रेशियो नौ में से आठ गया कितना आएगा वन, यानी ये जो रेशियो है दोस्तों वन रेशियो वन, ये क्या है टोटल मेल और फीमेल का पॉपुलेशन। तो टोटल मेल और टोटल फीमेल मिला के क्या होगा, शहर का पॉपुलेशन हो गया, यानी टू यूनिट का वैल्यू कितना आ गया दोस्तों, दो यूनिट का वैल्यू कितना आ गया आठ हज़ार आ गया। तो एक यूनिट बराबर कितना हो गया हमारा चार हज़ार। तो क्या पूछ रहा है, तो शहर में पुरुषों की संख्या कितना थी, तो दोनों संख्या वन रेशियो वन, यानी दोनों क्या था चार हज़ार, तो कितना आंसर है चार हज़ार, यानी ऑप्शन नंबर कितना होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर फोर हमारा राइट आंसर हुआ। तो उम्मीद करते हैं कि जब भी इस तरह का क्वेश्चन दिखे तो आप बहुत ही आसानी से कर पाएंगे। तो आइए दोस्तों अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड करने जा रहे हैं। क्वेश्चन हमारा इस प्रकार है, एक शहर की आबादी प्रतिवर्ष चार परसेंट बढ़ जाती है। यदि वर्ष के प्रारंभ में आबादी कितना है, एक लाख बीस हज़ार है, तो वर्ष के अंत में आबादी क्या होगी? ठीक है, वर्ष के प्रारंभ में आबादी एक लाख बीस हज़ार, तो वर्ष के अंत में आबादी क्या होगी? तो बहुत ही आसान विधि से मैं आपको बताने वाला हूँ। क्या करना है, चार परसेंट का वैल्यू जानते हैं कितना होता है हमारा, तो एक बटा पच्चीस होता है, यानी वृद्धि हो रही है, यानी प्लस वन की वृद्धि हो रही है। ठीक है, एक बटा कितना होता है, पच्चीस होता है, तो प्लस वन की वृद्धि हो रही है, तो प्लस वन कितना हो जाएगा हमारा, छब्बीस बटा पच्चीस हो, यानी छब्बीस बटा पच्चीस, ये इतना ही रेशियो हमारा वृद्धि हो रही है। तो आपको कुछ नहीं करना दोस्तों, एक लाख बीस हज़ार था, इसको छब्बीस बटा पच्चीस से गुना कर दिए, क्योंकि एक साल का बोल बोल रहा है। अगर दो साल का रहता दो बार हम छब्बीस बटा पच्चीस से गुना करते, तीन साल का रहता तो तीन बार छब्बीस बटा पच्चीस से गुना करते। तो एक साल का बोल रहा है तो छब्बीस बटा पच्चीस से गुना कर दिए, तो पाँच से काट दीजिए, पच्चीस पच्चीस हो गया, और पाँच दूनी दस, पाँच चौको बीस, एक दो तीन जीरो हो गया। ठीक है, फिर पाँच से काटिए तो पाँच चौको बीस, पाँच एक चालीस और तीन जीरो हुआ। तो कितना कर होगा दोस्तों, छब्बीस गुने में अड़तालीस कर दीजिए, तो हमारा आंसर आ जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, एक लाख चौबीस हज़ार आठ सौ। कितना आएगा दोस्तों, एक लाख चौबीस हज़ार आठ सौ। ठीक है, आप गुना करके देख लीजिएगा, इतना ही आएगा। तो मैंने बताने का उद्देश्य क्या था कि इस तरह क्वेश्चन को कैसे करना है। ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड है। उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया कैसे इसको करना है। तो आइए हम लोग अब क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। तो अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर हमारा इस प्रकार है, एक मशीन का मूल्य है जो प्रतिवर्ष बीस परसेंट कम हो जाता है। यदि मशीनरी बासठ हज़ार पाँच सौ रुपये में खरीदी गई है तो तीसरे वर्ष के अंत में उसका मूल्य क्या होगा? बहुत ही आसान है दोस्तों, कैसे करेंगे, बीस परसेंट कमी हो गया तो बीस परसेंट का निकाल दीजिए। बीस परसेंट कितना वैल्यू होता है, वन बटा पाँच, और कमी हो रहा है तो माइनस वन, इसको एक घटा दीजिए, कितना हो जाएगा, चार बटा पाँच। अब आपको कुछ नहीं करना है, कितना दिया है मूल्य, कितना था, कितना में खरीदा गया, तो बासठ हज़ार पाँच सौ में। और हर वर्ष तीन वर्ष क्या हो रहा है, कमी हो रहा है, तो एक वर्ष में कितना कमी हो रहा है, तो चार बटा पाँच निकल के आ गया। तो एक बटा पाँच का कमी था, अब कमी हो हो कितना गया, चार बटा पाँच। तो पहला साल चार बटा पाँच, फिर दूसरा साल चार बटा पाँच, फिर तीसरा साल चार बटा पाँच। ठीक है, जितना वर्ष बोलेगा उतना वर्ष हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे। फिर पच पाँच गुने पाँच गुने पाँच कितना होता है, एक सौ पच्चीस होता है। तो एक सौ पच्चीस से डायरेक्ट कट गया दोस्तों पाँच बार में, तो ये पाँच सौ हो गया। ठीक है, अब पाँच सौ यहाँ हो गया और ये चार गु चार गुना तीन बार में, तो चार चौको सोलह, सोलह को चौंसठ, तो पाँच सौ गुना चौंसठ करेंगे तो कितना आएगा दोस्तों, कीजिए पाँच चौको बीस, जीरो दो, पाँच छः तीस, बत्तीस, यानी बत्तीस आ गया और दो जीरो और, तो बत्तीस हज़ार रुपया हमारा अब वही मशीन का जो बासठ हज़ार पाँच सौ में खरीदे थे, तीन वर्ष बाद कितना हो गया दोस्तों, तो बत्तीस हज़ार मूल्य हो गया। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हुआ। उम्मीद करते हैं दोस्तों कि क्वेश्चन नंबर फोर भी समझ में आएगा किस तरह से इसको करना है। ठीक है, तो आइए हम लोग अब एक और क्वेश्चन, जो कि हम लोग हर सेशन में पांच क्वेश्चन करते हैं, तो आइए हम लोग अब क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव करने जा रहे हैं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत बार पूछा जा चुका है और एग्जाम में स्टूडेंट छोड़कर आते हैं। तो इसको मेनली इसका करने का कॉन्सेप्ट क्या है, आइए हम सीखेंगे, दो माध्यम से देखेंगे किस तरह से हम लोग इस क्वेश्चन को करेंगे। सबसे पहले क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है, यदि कपड़े का मूल्य 25% बढ़ जाता है, यानी कपड़ा का मूल्य है जो 25% बढ़ जाता है, तो एक मनुष्य कितने प्रतिशत अपनी आवश्यकताओं में कटौती करे कि उसे अपना खर्च 10% बढ़ाना पड़े। तो हम लोग जानते हैं दोस्तों कि मूल्य, सबसे पहले फॉर्मूला क्या होता है, मूल्य इंटू खपत बराबर खपत बराबर टोटल खर्चा, ये आपको पता होगा। मूल्य इंटू खपत बराबर खर्चा, मूल्य मतलब प्राइस, कंजप्शन बराबर टोटल एक्सपेंडिचर, ये हमारा बेसिक फॉर्मूला है, ठीक है। तो बोल रहा है कि यदि कपड़े का मूल्य 25% बढ़ जाए, ठीक है, यानी कपड़े का मूल्य 25% बढ़ रहा है, तो एक मनुष्य कितने प्रतिशत अपनी आवश्यकताओं में कटौती करे। तो दोस्तों यहाँ कपड़ा है, मान, मान लीजिए कि आप एक, मान लो कि 10 कपड़ा खरीदते थे, ठीक है, अब कपड़ा का दाम बढ़ गया तो आप कम कपड़ा खरीदेंगे, यानी अपनी आवश्यकताओं, तो आप आवश्यकताओं है उसको मान सकते हैं कपड़ा में, यानी पहले कम, पहले ज़्यादा कपड़ा खरीदते थे, लेकिन अब क्या हो रहा है, मूल्य बढ़ गया तो हम कम कपड़ा खरीदेंगे। तो मान लीजिए कि शुरुआत में आपका कपड़ा का दाम कितना था दोस्तों, कपड़ा का दाम सौ रुपया था, ठीक है, कपड़ा का दाम कितना था शुरुआत में, सौ रुपया था। आप दस कपड़ा खरीदते थे, यानी आपका आवश्यकता कितना था, दस कपड़ा का था। टोटल खर्च कितना हो गया दोस्तों, तो एक हज़ार हो गया। यहाँ तक समझ गए आप। अब क्या हुआ कि कपड़ा जो मूल्य है वो पच्चीस परसेंट क्या हो रहा है दोस्तों, पच्चीस परसेंट इंक्रीज कर गया, यानी सौ का पच्चीस परसेंट इंक्रीज कर गया, यानी पच्चीस पे इंक्रीज किया, तब आपका कपड़ा कितना रुपये का हो गया, एक सौ पच्चीस रुपये का हो गया। और खपत में भी क्या हो रहा है दोस्तों, जो आपका खर्चा है वो भी कितना हो रहा है, आपने दस परसेंट का बढ़ोतरी करना पड़ा। कितना परसेंट का बढ़ोतरी करना पड़ा, दस परसेंट का बढ़ोतरी करना पड़ा। यानी पहले आपका खर्चा एक हज़ार था, अब दस परसेंट इंक्रीज करें दोस्तों तो एक हज़ार का दस परसेंट सौ रुपये इंक्रीज हो रहा है, यानी ग्यारह सौ रुपये हो रहा है, ठीक है, ग्यारह सौ रुपये हो रहा है। अब हमें क्या पता करना, ये इसका जो खपत है, यानी कितना कपड़ा आप खरीद रहे हैं, ये कैसे पता होगा, तो मैंने बताया मूल्य इंटू खपत वाला खर्चा होता है, तो एक्स का वैल्यू आपको पता करना होगा। तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, ग्यारह सौ, ग्यारह सौ, ठीक है, अब बटा में एक सौ पच्चीस, ठीक है, बटा में क्या कर देंगे एक सौ पच्चीस, पाँच से काटेंगे, पाँच दूनी दस, पच्चीस पच्चीस, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, दो सौ बीस हो गया। फिर पच्चीस से काटे तो कितना बार में कटेगा दोस्तों, पच्चीस से काटेंगे तो कितना बार में कट जाएगा, पच्चीस पच्चीस, पाँच चौको बीस, ठीक है, पच्चीस पच्चीस हो गया, पाँच चौको बीस, पाँच चौको बीस, यानी चौवालीस बटा पाँच, तो कितना हो जाएगा दोस्तों, एट पॉइंट एट, कितना हो जाएगा, एट पॉइंट एट हो जाएगा। पानी चालीस, फिर एट पॉइंट एट, यानी पहले दस कपड़ा खपत था, अब कपड़ा एट पॉइंट एट का खपत है, समझ रहे हैं, एट पॉइंट एट का खपत है। लेकिन अब हमें निकालना है कि उसने अपने आवश्यकताओं में कितने प्रतिशत की कमी की, यानी पहले दस कर रहा था, अब एट पॉइंट एट कर रहा है, यानी कितना का कमी है दोस्तों, कमी कितना का यहाँ से एट पॉइंट एट, यानी वन पॉइंट टू का कमी कर रहा है। कितना कमी कर रहा है, वन पॉइंट टू का, कितना में, दस में। जैसे हम लोग कैसे निकालते हैं, वन पॉइंट टू का कमी कर रहा है, यहाँ तक पता हो गया आपको, वन पॉइंट टू का कमी कर रहा है कितना में, तो जो हमारा ओरिजिनल रहता है उससे हम लोग क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं। तो ओरिजिनल कितना था, दस था, यानी वन पॉइंट टू बटा में दस आ गुना में सौ, तो पॉइंट हटा आपका, पॉइंट हट गया आपका, तो एक जीरो हुआ, पॉइंट हट गया, पॉइंट हटा तो कितना आ गया हमारा, ये हमारा 120 हो गया, अब बटा में 10 हो गया, तो 120 बटा 10 कितना होगा दोस्तों, 12, यानी 12 परसेंट का दोस्तों कमी हो रहा है, यानी आंसर कितना होगा दोस्तों, 12 परसेंट आ गया, यानी ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। तो एक बार और समझ लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, समझ लीजिए। मान लीजिए कि हमारा जो कपड़ा का मूल्य था सौ रुपया था, हम खपत कर दस रुपया, तो खर्चा इतना हो गया एक हज़ार, कपड़ा का मूल्य पच्चीस पच्चीस परसेंट बढ़ गया तो एक सौ पच्चीस हो गया, खपत हमें निकालना है कितना कपड़ा कम कर रहे हैं तो एक सौ हो गया, बराबर में खर्चा दस परसेंट बढ़ गया नहीं ग्यारह सौ, तो डायरेक्ट निकालिए एक्स का वैल्यू कितना आ गया हमारा एट पॉइंट एट। तो पहले कपड़ा हम दस ले रहे थे, अब कितना ले रहे हैं एट पॉइंट एट ले रहे हैं, कितना का कमी हो रहा है वन पॉइंट टू का, कितना पे दस पे, तो वन बटा वन पॉइंट टू बटा दस गुना सौ, तो एक सौ बीस बटा दस हो गया, यानी बारह परसेंट का कमी हो रहा है, यहाँ निकल गया, तो ये हमें निकालना था, बारह परसेंट आ गया। अगर दोस्तों इसी को हम लोग एक और फॉर्मूला से करेंगे तो आइए हम लोग देखते हैं कि वो फॉर्मूला कौन सा है जिससे हम बहुत ही आसानी तरीके से बना पाएंगे। दोस्तों अब हम लोग सेकेंड मेथड करेंगे इस क्वेश्चन को करने के लिए। तो मेनली हम लोग जानते हैं कि एक्सपेंडिचर, एक्सपेंडिचर यानी खर्चा बराबर क्या होता है, प्राइस और गुना में कंजम्पशन, ठीक है, इतना आपको पता होगा। अब क्वेश्चन में क्या बोल रहा था कि प्राइस हमारा 25 परसेंट बढ़ रहा है और खपत कितना परसेंट कमी करें, यानी खपत क्या हो रहा है दोस्तों, कमी हो रहा है। यहाँ 25 परसेंट हमारा प्राइस बढ़ रहा था, खपत यानी कंजप्शन कमी कर रहे थे। अब बराबर में एक्सपेंडिचर कितना बढ़ रहा था हमारा, एक्सपेंडिचर हमारा 10 परसेंट बढ़ रहा था। अब दोस्तों हम लोग जब भी इस तरह कंडीशन दिखता है एक्सपेंडिचर के प्राइस इंटू कंजप्शन, तो हम लोग ए बी फॉर्मूला अपनाते हैं। A B formula, A B formula में क्या होता है दोस्तों, A plus B plus A B बटा हंड्रेड। ये ए बी फॉर्मूला का जो ए बी फॉर्मूला है, ये हमारा ए बी फॉर्मूला है, A plus B plus A B बटा हंड्रेड।
तो प्राइस बढ़ रहा है, यानी इसको प्लस में डिनोट करेंगे और जो घट रहा है उसको नेगेटिव में डिनोट करेंगे, ठीक है। तो प्राइस हमारा क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, और ये हमारा जो आता है ये रिजल्ट आता है, ये भी फॉर्मूला अपनाते हैं A plus B plus A B बटा हंड्रेड, और ये हमारा रिजल्ट आता है। तो कंपेयर करते हैं रिजल्ट से, ठीक है। तो हम लोग कंपेयर करेंगे रिजल्ट से, तो ए कितना है हमारा, जो प्राइस बढ़ रहा है पच्चीस, तो प्लस पच्चीस हो गया, और कंजप्शन तो हमारा घट रहा है यानी माइनस एक्स हो गया। अब प्लस और माइनस को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, माइनस आएगा, यानी माइनस पच्चीस एक्स आ गया। अब बटा में हंड्रेड, अब बराबर कितना परसेंट का इंक्रीज हो रहा है दोस्तों, दस परसेंट का, तो बराबर कितना आएगा, हम दस किए। अब कितना होगा दोस्तों, ये पच्चीस हो गया और ये कितना हो गया, दस हो गया, तो पच्चीस और दस, तो इधर पंद्रह आ गया, यहाँ पंद्रह लिख दिए बराबर में। अब कितना हो जाएगा, हंड्रेड एक्स माइनस पच्चीस एक्स, यानी वन ट्वेंटी फाइव के वन ट्वेंटी फाइव एक्स हो गया, तो वन ट्वेंटी फाइव एक्स, ठीक है। अब बटा में क्या कर रहे हैं हम लोग, हंड्रेड, ये कहाँ जाएगा पंद्रह सौ, यानी पंद्रह सौ का वैल्यू कितना आ गया, एक सौ पच्चीस एक्स आ गया। तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया दोस्तों, एक्स का वैल्यू कितना आ गया हमारा, तो एक सौ पच्चीस का पच्चीस, फिर कितना बच गया हमारा, पाँच दूनी दस, पच्चीस पच्चीस, पाँच तीन पंद्रह, जीरो जीरो, फिर पच्चीस का पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, यानी कितना आ गया वैल्यू बारह, यानी एक्स का वैल्यू कितना आ गया बारह, यानी बारह परसेंट कमी कमी हो रही है। तो एक्स का वैल्यू हमें पता करना था, तो कितना आ गया बारह आ गया, यानी बारह परसेंट की कमी हो रही है, ये हमें निकालना था। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि ये जो हमारा नया ट्रिक है वो आपको समझ में आएगा और आपका जो कंसेप्ट में था इस क्वेश्चन में वो भी समझा दिया है। यदि दोस्तों आपको सेशन पसंद आया हो तो हमारे चैनल maths se dosti को सब्सक्राइब करें, ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक को कवर करते हुए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।